नमस्कार दोस्तों, नमः शिवाय। Jeevan Jyoti चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो है नवरात्रि कलश विसर्जन के विषय में। दोस्तों, नवरात्रि में जितना ही महत्वपूर्ण कलश की स्थापना का कार्य होता है, उतना ही महत्वपूर्ण कलश विसर्जन का भी कार्य होता है। हमें बहुत ही विधि विधान से और नियम पूर्वक कलश का विसर्जन करना चाहिए, जिससे कि हमें हमारे व्रत और संपूर्ण पूजा का हमें फल प्राप्त हो सके। तो इस वीडियो में आप जानेंगे कि कलश का विसर्जन कैसे करें, अर्थात चौकी पर जितनी भी आपने सामग्री स्थापित की है, और सबसे ज़रूरी चीज़ कि कलश के ऊपर जो आपने नारियल स्थापित किया है उसका क्या करें। बहुत से लोग ऐसा कहते हैं कि उस नारियल को प्रसाद के रूप में हमें फोड़कर और सभी परिवार में वितरित करना चाहिए, ग्रहण करना चाहिए। बहुत से लोग कहते हैं नारियल को नहीं तोड़ना चाहिए, लेकिन क्या सही है क्या गलत है, आइए मैं इस वीडियो में बताती हूँ कि आपको कलश के ऊपर जो स्थापित नारियल है उसका क्या करना चाहिए, क्या नियम है। दूसरी चीज़, जितनी भी सामग्री है, जैसे कि आपने जो अक्षत, पुष्प, पत्तियां और कलश में जो आपने हल्दी, सिक्का, सारी सामग्री डाली है और जो आपने चुंदरी बिछाई है, वो सारी चीज़ें, ज्वारे कल और जो अखंड ज्योति आपने जलाई है, सब कुछ आपको क्या करना है, कैसे विसर्जन करना है, क्या नियम है, शुरुआत से लेकर आखिरी तक पूरा नियम आप लोग जानेंगे। और किस तिथि में विसर्जन किया जाना चाहिए इसका भी नियम आपको इस वीडियो में पता चलेगा। तो वीडियो में आप लोग बने रहिएगा अंत तक, सारी बातों को समझ लीजिएगा। चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आता है तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में माता रानी का जयकारा जरूर लगाइएगा। आइए माता रानी की वंदना कर लेते हैं। जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। देखिए, सबसे पहली बात तो दशमी तिथि में हमें, दशमी तिथि जब सूर्योदय हो जाए, जैसा कि इस वर्ष 24 अक्टूबर को दशमी है, उस दिन हमें कलश का विसर्जन करना चाहिए। अब कलश का विसर्जन करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए, सबसे पहले आप सुबह स्नान आदि करके आप जो भी आपका नित्य कर्म है उससे निवृत्त होने के बाद स्नान आदि करें, स्वच्छ वस्त्र धारण करें और नियमित जैसे आप पूजा करते हैं पहले आप पूजा कर लें। पूजा अर्चना करने के बाद आप भोग प्रसाद अर्पित कर लें, माता जी की आरती कर लें। सब कुछ करने के बाद अब आप विसर्जन का जो कार्य है उसे शुरू करेंगे। सबसे पहले कलश को थोड़ा सा हिलाने के बाद आप प्रणाम करते हुए कलश में स्थापित सभी देवी देवता से आग्रह करेंगे, हे कलश में स्थापित सभी देवी देवता, आपसे मैं आग्रह करती हूँ या करता हूँ कि अब आप अपने धाम को जाइए। माँ लक्ष्मी जी, श्री गणेश भगवान जी सदा सर्वदा के लिए हमारे घर में विराजमान रहें।
और आप लोग अपने धाम को जा सकते हैं। हमारा जो मांगलिक कार्य था वो संपन्न हुआ। आप हमें आशीर्वाद दीजिए, हम पर कृपा बनाए रखिए। जो भी हमें ज्ञान था, जो भी हमें बुद्धि थी, वो हमने किया, इसे स्वीकार कीजिए। फिर जब मैं आवाहन करूंगा या करूंगी तो मेरे आग्रह पे, मेरे आवाहन पे फिर आप मेरे घर में पधारिएगा। इस तरह से प्रणाम करके, इसका संस्कृत श्लोक भी है लेकिन मैंने हिंदी में बता दिया जिससे कि आप सभी लोग बोल सकें। तो इस तरह से बोलकर आप कलश को हिलाएंगे। उसके बाद आप नारियल को उठाकर धीरे से आप आंचल में, किसी भी बहन या बेटी के आंचल में, चुन्नी में उसको रखेंगे। उसके बाद आप कलश का जो जल है उसे पूरे घर में उसका छिड़काव करेंगे। जो जल बच जाता है उसे गमले या स्वच्छ किसी पौधे की जड़ में डाल देंगे, इधर उधर गंदे स्थान पे न जाने पाए। कलश में जो आपने सामग्री डाली है जिसमें कि सिक्का, दूर्वा, लौंग, इलायची, हल्दी की गांठ, उसमें से आप सिक्का केवल निकाल लेंगे। उसे आप लाल कपड़े में बांधकर अपने पर्स या किसी तिजोरी में आप अपने घर में रख लेंगे। इससे धन में वृद्धि होती है और माँ लक्ष्मी जी की कृपा सदा बनी रहती है। उसके बाद जितने अक्षत हैं, जैसे कि हमने नवग्रह की स्थापना की है, अष्टदल कमल इत्यादि हमने बनाया है, उसको आप गौ माता को उस अक्षत को खिला सकते हैं या पक्षियों को भी डाल सकते हैं। उसके बाद जो चुंदरी आपने बिछाई है उस चुंदरी को आप साफ करके रख सकते हैं, दोबारा पूजा में प्रयोग में ला सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। माता जी की जो मूर्ति है प्रणाम करके शीश झुकाकर आप यथास्थान जहां अपने घर के मंदिर में रखते हैं या जहां भी आपने मूर्ति रखी है वहां पे आप उन्हें स्थापित कर दीजिए, रख दीजिए। उसके बाद आपने जो ज्वारे बोए हैं, ज्वारे की जो फसल उगी हुई है उसको भी तोड़कर आप किसी कपड़े में लपेटकर अपने तिजोरी में रख सकते हैं। बाकी जो फसल है उसे आप किसी धान या गेहूं के खेत में, जैसे जहाँ पे फसल उगी होती है वहाँ भी डाल सकते हैं और किसी पौधे में भी डाल सकते हैं और विसर्जन भी कर सकते हैं। इस तरह से ज्वारे का आपने विसर्जन कर दिया। और बाकी जितनी सामग्री जैसे आपने पुष्प इत्यादि अर्पित किया है, पत्तियां हैं, पुष्प हैं, और जो आपने सूक्ष्म हवन प्रतिदिन किया है उसकी राख है, वो सारी चीज़ें आपको विसर्जन करनी होती हैं। बहुत ही श्रद्धा से, बहुत ही प्रेम से किसी लाल कपड़े में लपेट कर बांध कर बहुत ही श्रद्धा से शीश झुकाकर आपको बहते जल में उसका विसर्जन करना होता है। अब बात करती हूँ कि कलश में जो आपने कलावा लपेटा है, कलावा बांधा है, उसे आप उठाकर आप अपने पास रख सकते हैं, अपने पर्स में रख सकते हैं उसे। वो कलावा भी बहुत ही शुभ और श्रेष्ठ फल को देने वाला होता है। कलावा को आप रख लें, उसको विसर्जन करने की आवश्यकता नहीं है। या फिर उस कलावा को अपने हाथों में आप बांध लीजिए। पुरुष हैं तो दाहिने हाथ में, महिला है तो बाएं हाथ में उस कलावा को आप बांध सकते हैं। या फिर आपके बच्चे हैं, अपने बच्चे के हाथ में भी उस कलावा को आप बांध सकते हैं।
आप ये सारे कार्य करते समय आप माता जी की स्तुति करते रहें, माता जी के मंत्र बोलते रहें या फिर माता जी से ये प्रार्थना करते रहें कि हे माता रानी, मुझे जो भी ज्ञान था, मेरे पास अल्प ज्ञान है, मेरे पास बुद्धि नहीं है, ज्ञान नहीं है, जो भी मुझसे हो सका इन नौ दिनों में मैंने आपके चरणों में जो कुछ भी अर्पित किया आप उसे स्वीकार करें। मेरे कुल परिवार, मेरे पूरे कुटुंब को, मेरे संतान को आशीर्वाद दें। मुझसे जो भी त्रुटि हुई है अपना संतान समझकर मुझे क्षमा करें। इस तरह से आप अपने मन में भाव रखकर माता जी से प्रार्थना करते रहें, बोलते रहें और ये विसर्जन का कार्य करते रहें। अब आपने पूरी सामग्री को एक किसी पात्र में या लाल कपड़े में बांध दिया। अब बात आती है नारियल की, जो कि सबसे मुख्य होता है और इस विषय में बहुत ही ज़्यादा दुविधा होती है। बहुत से लोग उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करते हैं, बहुत से लोग कहते हैं विसर्जन कर देना चाहिए, बहुत से लोग कहते हैं रख देना चाहिए। देखिए, दो चीज़ें हैं। पहली बात तो मैं बता दूं और उसका कारण भी बताऊंगी कि प्रसाद के रूप में आपको ग्रहण नहीं करना चाहिए, अर्थात नारियल को नहीं तोड़ना चाहिए। क्यों नहीं तोड़ना चाहिए, इसका कारण भी आप लोग जान लीजिए कि आपने जो नारियल की स्थापना की है इसे माँ लक्ष्मी के स्वरूप में आपने स्थापित किया है, आपने प्रसाद के रूप में अर्पित नहीं किया है उसे। देखिए, जो भी हम लोग माता जी के चरणों में अर्पित करते हैं वो प्रसाद बन जाता है, चाहे वो लौंग इलायची हो, पान का बीड़ा हो, या फिर प्रसाद जो भोग अर्पित करते हैं वो तो प्रसाद होता ही है। कहने का मतलब माँ के चरणों में जितनी भी चीज़ें हम अर्पित करते हैं वो प्रसाद हो जाती हैं, वो हमारे लिए प्रसाद है, हम उसे ग्रहण कर सकते हैं। बहुत से लोग कहते हैं जो पान का बीड़ा हम लोग अर्पित करते हैं उसे नहीं ग्रहण कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। लौंग इलायची, पान का बीड़ा सब कुछ हम लोग ग्रहण कर सकते हैं, लेकिन बात आती है नारियल की। नारियल हमने माता जी के चरणों में अर्पित नहीं किया है, हमने नारियल की स्थापना की है। इस बात को आप लोग समझिए। देखिए, महाअष्टमी के दिन जिस दिन हम माँ महागौरी जी की पूजा करते हैं उस दिन हम लोग नारियल प्रसाद के रूप में अर्पित करते हैं। उस दिन का मुख्य जो भोग प्रसाद है वो नारियल है। वो नारियल जो हम लोग अर्पित करते हैं उस नारियल को हमें ग्रहण करना है, क्योंकि वो प्रसाद है। और जो आपने कलश पे स्थापित किया है वो प्रसाद नहीं है, वो साक्षात माँ लक्ष्मी जी का स्वरूप है। सुख सौभाग्य को देने वाली माँ लक्ष्मी जी के रूप में हम वहाँ पर नारियल स्थापित करते हैं। तो वो नारियल साक्षात माँ का स्वरूप हो गई, माँ लक्ष्मी जी का स्वरूप हो गई, तो उस नारियल को तोड़ना नहीं चाहिए। मेरा यही मानना है और नियम यही है। वैसे आप लोग जो भी आपके पंडित जी या गुरु जी कहते हों आप लोग ज़रूर उसको सुनिए। मैं नहीं कहती हूँ कि आप सिर्फ मेरी बात को सुनिए, लेकिन मैं कारण भी बता रही हूँ। अब उस नारियल का दो कार्य आप कर सकते हैं, विसर्जन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सबसे उत्तम मैं बताऊं जो नियम होता है, लाल कपड़ा उसमें बांधकर और मौली लपेटकर हम लोग कलश पर नारियल की स्थापना करते हैं। आप उसको उसी रूप में अपने पूजा स्थान पे रख दें, अर्थात अपने घर के मंदिर में रख दें और उसकी नियमित पूजा करें।
कहा जाता है कि घर के मंदिर में नारियल रखना बहुत ही शुभ माना जाता है, जैसे कि हल्दी की गांठ रखना, शंख रखना और धार्मिक जो पुस्तकें हैं उनको रखना, तो ये सारी चीज़ें बहुत ही शुभ मानी जाती हैं। गंगा जल रखना, तो उसी तरह से नारियल रखना भी बहुत शुभ माना जाता है। और आप चाहें तो उसकी पूजा प्रतिदिन जैसे हम भगवान की पूजा करते हैं आप कर सकते हैं। फिर जब अगली नवरात्रि आएगी, चैत्र वाली नवरात्रि, तो फिर आप कलश स्थापना करेंगे, तब उस नारियल को आप विसर्जन करके फिर जब दूसरा नारियल जो आपने स्थापित किया है वहां पर उस स्थान पर उस नारियल को फिर रख देंगे। जैसे हम लोग माँ लक्ष्मी जी की स्थापना करते हैं और जब पुरानी वाली जो मूर्ति होती है माँ लक्ष्मी जी जो पिछले साल हमने स्थापना की होती है उनका हम लोग विसर्जन करते हैं और फिर नई मूर्ति को पूजन करके स्थापित कर देते हैं। इसी प्रकार से आप नारियल को भी कर सकते हैं। आप पूजा स्थल पर रख दें और फिर अगले नवरात्रि उस नारियल को विसर्जन करके आप अगला नारियल फिर वहां पर रख सकते हैं। यदि आपके मंदिर में जगह नहीं है, छोटा मंदिर है, तो आप विसर्जन कर सकते हैं, लेकिन तोड़ने की बात तो मैं बिल्कुल नहीं कहूँगी कि आप उस नारियल को तोड़कर और प्रसाद के रूप में ग्रहण कर लें, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो नारियल के विषय में ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैंने बता दिया। बाकी सामग्री के विषय में भी मैंने बता दिया। हाँ, अखंड ज्योति के विषय में मैंने अभी नहीं बताया है। देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है कि तेल हम लोग पर्याप्त अखंड ज्योति जब जलाते हैं तो तेल पर्याप्त डालते हैं, क्योंकि ऐसा ना हो कि अखंड ज्योति बुझ जाए। तो कभी-कभी ऐसा होता है नवमी तिथि समाप्त होने के बाद तक वो अखंड ज्योति जलती रहती है। तो आपको kalash visarjan यदि आपने दसवीं की प्रातःकाल आप कर रहे हैं और आपकी अखंड ज्योति अभी बुझी नहीं है तो आपको अखंड ज्योति बिल्कुल नहीं बुझानी है। उसी चौकी पर, उस स्थान पर अखंड ज्योति आप वहीं पर रहने दें, बाकी सामग्री हटा लें। जो चौकी पे आपने वस्त्र बिछाया है, मान लीजिए उसके ऊपर अखंड ज्योति है तो वस्त्र रहने दें और बाकी चीज़ें आप हटा लें, एक कपड़े में लपेट कर बांध दें और जब तक ज्योति आपकी जलती है तब तक जलती रहने दें। खुद से जब अखंड ज्योति शांत हो जाए तब आप उस पात्र को हटाकर धुल लें। मिट्टी का पात्र है तो आप उसे रख सकते हैं, विसर्जन कर सकते हैं। और धातु की जो दीपक है धातु का है तो आप उसे साफ करके फिर अगली बार पूजा के लिए आप उसे रख सकते हैं। तो अखंड ज्योति कभी भी मत बुझाइएगा, चाहे वो कितनी भी देर तक जलती रहे। जब वो अखंड ज्योति शांत हो जाए तभी आप उसे उस जगह से हटाइए। तो मुझे लगता है कि सारी चीज़ें मैंने बता दी हैं, जितनी भी सामग्री की स्थापना आपने की थी सब इसी तरह से आप लोग कर लीजिएगा। और माता रानी की कृपा आपके परिवार पर, आप पर सदा सर्वदा बनी रहे, ऐसी कामना करती हूँ। फिर भी विसर्जन के विषय में कोई भी बात रह गई हो, आपको कोई भी प्रश्न पूछना हो तो आप लोग बिल्कुल पूछ सकते हैं। आप लोगों का स्वागत है। फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। नमः शिवाय, हर हर महादेव।